तो दोस्तो आप सभी को मेरी तर्फ से हैप्पी इंडिपेंडेंस दे और भाई आज तो इंडिपेंडेंस दे है आज इंडियन्स के लिए कुछ हो जाए तो सुनिए भाई भारत का वासी हूँ मैं ना हिंडू, मुसल्मान, ना ही सिख, ना ही इसाई हूँ मैं हम सभी की रक्की को देखकर तो भाई ये हेटर्स के लिए भारत का इतिहास पढ़के देख ले तुझे सब पता चल जाएगा और अगर फिर भी देश के खिलाफ बोलता हुआ दिख जाएगा ना तो साले मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा वहाँ दोसों में बिक जाएगा जैहि मिनाटी की लाइन तो यादी होगी दो सुर्पे मिठाई वाली वन अव द बेस्ट थी और आज हम बात करने वाले हैं यहां पर कुछ थीम्स की पसंद आती है वीडियो लाइक जिरूर कीजिएगा वीडियो के लाइक का टारगेट है 1000 लाइक का आई होप आप पूरा कर दे तो यहार हमारे पहले थीम का नाम है वोइड वी ओ आई डी यह आपको थीम स्टोर में मिल जाएगा अपलाई करने के बाद आपको कुछ इस परकार का चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिलेगा जब आप अपने डिवाइस को चार्ज करेंगे यहां पर आपको लाइब व आपको रीडिजाइन की गई है आप देख सकते हैं और जो नोटिफिकेशन यानि की कंट्रोल सेंटर है वो भी बहुती जादा चेंज कर दिया गया है जो मेरे को यहार काफी अच्छा लगा आपको जो है डिफेंट डिफेंट कलर मिल जाते हैं तो यहां पर सेटिंग्स मे तो एनलिंग यह थीम का नाम है आप देख सकते हैं यह आपको थीम स्टोर में मिल जाएगा बहुती सिंपल थीम है यार आप देखेंगे बिलकुल या आपको कुछ इस परकार की जो है चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिलता है लॉक स्क्रीन में लेफ्टन साइड पर आ आइकॉन है आप देखेंगे थोड़े काटूनिश है मेरे को यह काफी अच्छे लगे बहुती सिंपल है और आपको कुछ इस परकार की स्टेटस बार एंड आपको यहां पर कुछ इस परकार का कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाता है तो यहां पर यहां मेरे को कंट्रोल भी यहाँ पर change कर दिया गया है तो यहाँ बहुती lightweight theme है try जरूर कीजिएगा next है दोस्तों यहाँ पर elegant OS यहाँ की elegant origin OS यह आपको theme store में मिल जाएगा यहाँ पर कुछ इस परकार का charging animation आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर जो clock है यहाँ बहुती बहतरीन है आप देखेंगे काफी अच्छे design के साथ and animation के साथ आती है आप इसे change भी कर सकते हैं यहाँ पर नीचे tap कर के और यहाँ पर home screen में आपको कुछ इस परकार का widget मिल जाता है कुछ इस परकार के icons है और यहाँ परा widget यार मेरे को बहुती बहतरीन लगा स्टेटेस बार भी चेंज हो गई है और यहां पर अगर हम बात करें कंट्रोल सेंटर की तो आपको कुछ इस परकार का कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाता है तो यार मेरे को काफी अच्छा लगा और जो सेटिंग्स है दोस्तों वो भी काफी डिजाइन कर दी गई है आप देखेंगे थोड़ी बहुत चेंजिस आपको यहां पर देखने को मिलेंगी और अबाउट फोन का सेक्शन जो है वो भी चेंज कर दिया तो अच्छा लगा यार और यहां पर बैक जेस्टर्स है आप देखेंगे उसका कलर चेंज कर दिया गया है थोड़ा सा डिजाइन यहां पर चेंज किया गया है तो अगर आपका डिवाइस बूट अनिमेशन को सपोर्ट करता है आप तो आप अपने डिवाइस को रीबूट यहां पावर अप करते हैं तो आपको कुछ इस परकार का बूट अनिमेशन देखने को मिलेगा जो कि यार मेरे को ठीक ठाक लगा एक युनीक लुक देता है डिवाइस को तो यहां पर यार यह कुछ थीम्स थे तो होफुली आपको आज हमारी वीडियो जो है पसंद आई होगी तो यहार आज के लिए बस इतना ही थैंक्स फॉर वाचिंग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तो जैहिंद जैबारत